C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
दिए गए चित्र के नीचे कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं। वो इस प्रकार से हैं। मिलजुल कर स्कूल में जाएँ, साथ पढ़ें और साथ में खाएँ। रंग बिरंगी प्यारी दुनिया, साथ मिलकर इसे सजाएँ।
Malhaar. Malhaar भारतीय शास्त्रीय संगीत का एक राग है। ये मुख्य रूप से वर्षा ऋतु में गाया जाता है। वर्षा ऋतु में प्रकृति नूतन रूप धारण करती है। इस ऋतु का संबंध सृजन, सौंदर्य, नएपन और कृषि से भी है। ये पुस्तक Malhaar भी अपने गठन, विषय वस्तु और गतिविधियों में सृजन, सौंदर्य और नएपन पर बल देती है।
भाषा संगम। इस पृष्ठ पर एक Kavita दी गई है और लिखा है, भाषा संगम। भारतवर्ष। अखिल विश्व में अतुलनीय उत्कर्ष, हमारा भारतवर्ष। ज्ञान और विज्ञान, अर्थ परमार्थ ध्यान। मान आत्मसम्मान, प्राण धन धान्य दान। सुधा सिंधु रस गान, काव्य कृतियाँ महान। सब कुछ जिसका है जग का आदर्श, हमारा भारतवर्ष। अखिल विश्व में अतुलनीय उत्कर्ष, हमारा भारतवर्ष। लेखक सुब्रमण्य भारती। तमिल Kavita का Hindi अनुवाद।
पाठ एक, पृष्ठ एक, Kavita, मातृभूमि।
पृष्ठ के ऊपरी भाग में पहाड़ों का चित्र दिया गया है और पृष्ठ के निचले भाग में दो बच्चे अपने हाथों में भारतीय झंडा लेकर खड़े हैं।
मातृभूमि, ऊँचा खड़ा Himalaya आकाश चूमता है, नीचे चरण तले झुक नित sindhu झूमता है।
Ganga यमुन त्रिवेणी नदियाँ लहर रही हैं, जगमग छटा निराली पग पग छहर रही हैं।
वो पुण्य भूमि मेरी, वो स्वर्ण भूमि मेरी, वो जन्म भूमि मेरी, वो मातृभूमि मेरी।
झरने अनेक झरते जिसकी पहाड़ियों में, chidiya चहक रही हैं हो मस्त झाड़ियों में।
पृष्ठ संख्या दो। इस पृष्ठ के दाएँ तरफ़ झरने का चित्र है तथा कुछ पौधे भी दिए गए हैं। अमराइयाँ घनी हैं, koyal पुकारती है, बहती मलय pawan है, तन मन संवारती है।
वो धर्म भूमि मेरी, वो कर्म भूमि मेरी, वो जन्म भूमि मेरी, वो मातृभूमि मेरी।
जन्मे जहाँ थे Raghupati, जन्मी जहाँ थी सीता, Shri Krishan ने सुनाई वंशी Puneet गीता।
Gautam ने जन्म लेकर जिसका suyash बढ़ाया, जग को दया सिखाई, जग को दिया दिखाया।
वो युद्ध भूमि मेरी, वो Budhbhumi मेरी, वो मातृभूमि मेरी, वो जन्मभूमि मेरी। कवि सोहनलाल द्विवेदी। इस पृष्ठ के दाहिनी तरफ़ पहाड़ से बहते हुए झरने का चित्र है और साथ ही नीचे दो पशुओं के चित्र भी हैं, जिनमें एक हिरण और एक बारहसिंगा है। पृष्ठ संख्या तीन। इस पृष्ठ के दाहिनी तरफ़ सबसे ऊपर कवि का चित्र है। इस चित्र के नीचे लिखा है 1906 से 1988 कवि से परिचय। इस Kavita को Hindi के प्रसिद्ध कवियों में से एक सोहनलाल द्विवेदी जी ने लिखा है। उनका जन्म आज से लगभग सवा सौ साल पहले हुआ था। उस समय अंग्रेज़ों का भारत पर आधिपत्य था। उन्होंने अपनी लेखनी से अंग्रेज़ों का विरोध किया। उनकी लेखनी का सबसे प्रिय विषय था देशभक्ति। भारत के गौरव का गान करना उन्हें बहुत प्रिय था। उनकी कुछ और चर्चित रचनाएँ हैं, बढ़े चलो बढ़े चलो, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती आदि।
पाठ से आइए अब हम इस Kavita पर विस्तार से चर्चा करें। आगे दी गई गतिविधियाँ इस कार्य में आपकी सहायता करेंगी।
मेरी समझ से। क, यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है? उसके सामने तारा बनाइए। एक, हिंद महासागर के लिए Kavita में कौन सा शब्द आया है? चरण, Himalaya, वंशी या sindhu? आपको सही उत्तर के सामने तारा बनाना है। दो, मातृभूमि Kavita में मुख्य रूप से भारत की प्रशंसा की गई है, भारत के महापुरुषों की जय की गई है, भारत की प्राकृतिक सुंदरता की सराहना की गई है या भारतवासियों की वीरता का बखान किया गया है।
ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए और कारण बताइए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुने। पृष्ठ संख्या चार। मिलकर करें मिलान। पाठ में से चुनकर कुछ शब्द नीचे दिए गए हैं। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और इन्हें इनके सही अर्थों या संदर्भों से मिलाइए। इसके लिए आप शब्दकोश, इंटरनेट या अपने शिक्षकों की सहायता ले सकते हैं। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के बाईं तरफ़ सबसे ऊपर लिखा है शब्द और तालिका के दाहिनी तरफ़ लिखा है अर्थ या संदर्भ। यहाँ पर दस शब्द दिए गए हैं जो इस प्रकार हैं। एक, Himalaya, दो, त्रिवेणी, तीन, मलय pawan, चार, sindhu, पाँच, Ganga यमुना, छह, Raghupati, सात, श्री कृष्ण, आठ, सीता, नौ, गीता और दस, Gautam बुद्ध। तालिका के दाईं तरफ़ लिखा है अर्थ या संदर्भ। ये भी एक से लेकर दस तक हैं, जो इस प्रकार हैं। एक एक प्रसिद्ध महापुरुष, बौद्ध धर्म के प्रवर्तक। दो, वसुदेव के पुत्र वासुदेव। तीन, भारत की प्रसिद्ध नदियाँ। चार, तीन नदियों की मिली हुई धारा, संगम। पाँच, श्री रामचंद्र का एक नाम, दशरथ के पुत्र। छह, दक्षिणी भारत के मलय पर्वत से चलने वाली सुगंधित वायु। सात, एक प्रसिद्ध और प्राचीन ग्रंथ, श्रीमद् भगवद गीता। इसमें वे प्रश्न, उत्तर और संवाद हैं जो महाभारत में श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच हुए थे। आठ, समुद्र, एक नदी का नाम। नौ, जनक की पुत्री जानकी। और दस, भारत की उत्तरी सीमा पर फैली पर्वतमाला। अब आपको शब्द और अर्थ या संदर्भ का उचित मिलान करना है।
पंक्तियों पर चर्चा। Kavita में से चुनकर कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार कक्षा में अपने समूह में साझा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। पंक्तियाँ हैं, वह युद्ध भूमि मेरी, वह बुद्ध भूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी, वह जन्मभूमि मेरी।
पृष्ठ संख्या पाँच, सोच विचार के लिए। क, Kavita को एक बार फिर से पढ़िए और निम्नलिखित के बारे में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। एक, koyal कहाँ रहती है? दो, तन मन कौन संवारती है? तीन, झरने कहाँ से झरते हैं? चार, श्री कृष्ण ने क्या सुनाया था? और पाँच, Gautam ने किसका यश बढ़ाया?
ख, नदियाँ लहर रही हैं, पग पग छहर रही हैं। लहर का अर्थ होता है पानी का हिलोरा, मौज, उमंग, वेग, जोश। छहर का अर्थ होता है बिखरना, छितराना, छिटकना, फैलना। Kavita पढ़कर पता लगाइए और लिखिए। कहाँ कहाँ छटा छहर रही है? किसका पानी लहर रहा है?
Kavita की रचना। Ganga यमुन त्रिवेणी नदियाँ लहर रही हैं। यमुन शब्द यहाँ यमुना नदी के लिए आया है। कभी-कभी कवि Kavita की लय और सौंदर्य को बढ़ाने के लिए इस प्रकार से शब्दों को थोड़ा बदल देते हैं। यदि आप Kavita को थोड़ा और ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको और भी बहुत सी विशेषताएँ पता चलेंगी। आपको जो विशेष बातें दिखाई दें, उन्हें आपस में साझा कीजिए और लिखिए। जैसे सबसे ऊपर इस Kavita का एक शीर्षक है।
मिलान।
स्तंभ एक और स्तंभ दो में कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं। मिलते-जुलते भाव वाली पंक्तियों को रेखा खींचकर जोड़िए।
पृष्ठ संख्या छह।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक तालिका दी गई है, जिसमें दो शीर्षक हैं, स्तंभ एक और स्तंभ दो। स्तंभ एक के नीचे लिखा है, एक, वो जन्मभूमि मेरी, वो मातृभूमि मेरी। दो, chidiya चहक रही हैं, हो मस्त झाड़ियों में। तीन, अमराइयाँ घनी हैं, koyal पुकारती है। और स्तंभ दो के नीचे लिखा है, एक, यहाँ आम के घने उद्यान हैं, जिनमें koyal आदि पक्षी चहचहा रहे हैं। दो, मैंने उस भूमि पर जन्म लिया है, वह भूमि मेरी माँ समान है। तीन, वहाँ की जलवायु इतनी सुखदाई है कि पक्षी पेड़ पौधों के बीच प्रसन्नता से गीत गा रहे हैं।
अनुमान या कल्पना से अपने समूह में मिलकर चर्चा कीजिए। क, अमराइयाँ घनी हैं, koyal पुकारती है। koyal क्यों पुकार रही होगी? किसे पुकार रही होगी? कैसे पुकार रही होगी? ख, बहती मलय pawan है, तन मन संवारती है। pawan किसका तन मन संवारती है? वो ये कैसे करती है?
शब्दों के रूप। यहाँ शब्दों से जुड़ी कुछ गतिविधियाँ दी गई हैं। इन्हें करने के लिए आप शब्दकोश अपने शिक्षकों और साथियों की सहायता भी ले सकते हैं। क, यहाँ दी गई पंक्तियों को पढ़िए। जगमग छटा निराली, पग पग छहर रही है। इन पंक्तियों में पग शब्द दो बार आया है। इसका अर्थ है हर पग या हर कदम पर। शब्दों के ऐसे ही कुछ जोड़े यहाँ दिए गए हैं। इनके अर्थ लिखिए।
पृष्ठ संख्या सात। घर घर, रिक्त स्थान। बाल बाल, रिक्त स्थान। सांस सांस, रिक्त स्थान। देश देश, रिक्त स्थान। और पर्वत पर्वत, रिक्त स्थान।
ख, वो युद्ध भूमि मेरी, वो Budhbhumi मेरी। Kavita में भूमि शब्द में अलग-अलग शब्द जोड़कर नए-नए शब्द बनाए गए हैं। आप भी कुछ नए शब्द बनाइए और उनके अर्थ पता कीजिए। संकेत हैं तप, देव, भारत, जन्म, कर्म, कर्तव्य, मरु, मलय, मल्ल, यज्ञ, रंग, रण, सिद्ध आदि।
इस पृष्ठ के निचले भाग में एक चित्र है। यहाँ पर एक सूरज का चित्र है, जिस पर लिखा है भूमि। दोनों तरफ़ तीन तीन बादलों के चित्र हैं। अब आपको इन बादलों पर नए शब्द बनाकर और उनके अर्थ पता करके लिखना है।
थोड़ा भिन्न, थोड़ा समान। यहाँ दी गई पंक्तियों को पढ़िए। जग को दया सिखाई, जग को दिया दिखाया।
पृष्ठ संख्या आठ।
दया और दिया में केवल एक मात्रा का अंतर है, लेकिन इस एक मात्रा के कारण शब्द का अर्थ पूरी तरह बदल गया है। आप भी अपने समूह में मिलकर ऐसे शब्दों की सूची बनाइए जिनमें केवल एक मात्रा का अंतर हो, जैसे घड़ा, घड़ी।
पाठ से आगे। आपकी बात। क। इस Kavita में भारत का सुंदर वर्णन किया गया है। आप भारत के किस स्थान पर रहते हैं? वो स्थान आपको कैसा लगता है? उस स्थान की विशेषताएँ बताइए। संकेत। प्रकृति, खान-पान, जलवायु, प्रसिद्ध स्थान आदि। ख। अपने परिवार के किसी सदस्य या मित्र के बारे में लिखिए। उसकी कौन-कौन सी बातें आपको अच्छी लगती हैं? वंशी से। Shri Krishan ने सुनाई वंशी Puneet गीता। वंशी बांसुरी को कहते हैं। ये मुँह से फूंक कर बजाया जाने वाला एक वाद्य यानी बाजा है। नीचे फूंक कर बजाए जाने वाले कुछ वाद्यों के चित्र दिए गए हैं। इनके नाम शब्द जाल से खोजिए और सही चित्र के नीचे लिखिए। वाद्यों के नामों का शब्द जाल। यहाँ पर एक वर्गाकार चित्र है।
इस चित्र के पाँच भाग हैं। चित्र में कुछ अक्षर दिए गए हैं। पहली पंक्ति के अक्षर हैं श, ह, ना, ई, बा। दूसरी पंक्ति के अक्षर हैं अ, भम, द, शं, सु। तीसरी पंक्ति के अक्षर हैं ल, को, स्व, ख और री। चौथी पंक्ति के अक्षर हैं गो, रा, र, बी और न। और पांचवी पंक्ति के अक्षर हैं जा, रिक्त स्थान, म, सी और गी। अब आपको वाद्यों के नामों के इस शब्द जाल में से वाद्यों के नाम छांटने हैं और इसे वाद्यों के नीचे लिखना है। पृष्ठ संख्या नौ। इस पृष्ठ के ऊपरी हिस्से में कुछ वाद्यों के चित्र दिए गए हैं। इस पृष्ठ के ऊपरी हिस्से में दो पंक्तियों में चार चार चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र के नीचे लिखा है अक्षर अ, आगे है रिक्त स्थान। दूसरे चित्र के नीचे लिखा है बी, रिक्त स्थान। तीसरे चित्र के नीचे लिखा है बा, रिक्त स्थान। और चौथे चित्र के नीचे लिखा है सी, रिक्त स्थान। दूसरी पंक्ति के पहले चित्र के नीचे लिखा है अक्षर श, दूसरे चित्र के नीचे लिखा है ना, तीसरे चित्र के नीचे भ और चौथे चित्र के नीचे लिखा है श। अब आपको रिक्त स्थान में सही अक्षर चुनकर लिखने हैं।
आज की पहेली। आज हम आपके लिए एक अनोखी पहेली लाए हैं। यहाँ कुछ अक्षर दिए गए हैं। आप इन्हें मिलाकर कोई सार्थक शब्द बनाइए। अक्षरों को आगे पीछे किया जा सकता है, यानी उनका क्रम बदला जा सकता है। आप अपने मन से किसी भी अक्षर के साथ कोई मात्रा भी लगा सकते हैं। पहला शब्द हमने आपके लिए पहले ही बना दिया है। इस पृष्ठ के निचले भाग में एक तालिका दी गई है, जिसके तीन भाग हैं। पहला भाग है क्रम संख्या, दूसरा भाग है अक्षर और तीसरा भाग है शब्द। क्रम संख्या के नीचे लिखा है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह।
अक्षर के नीचे लिखा है स, म, ह, ग, र। फिर उसके नीचे लिखा है ह, म, य, ल। उसके नीचे लिखा है ग ग। उसके नीचे लिखा है भ, त, र। उसके नीचे लिखा है ल, क, य। उसके नीचे लिखा है व, न, प। तीसरे भाग में शीर्षक शब्द के नीचे लिखा है महासागर। फिर है रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। आपको इन अक्षरों को किसी भी क्रम में जोड़कर एक सार्थक शब्द बनाना है।
पृष्ठ संख्या दस, झरोखे से। आप अपने विद्यालय में वंदे मातरम गाते होंगे। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा रचा गया था। ये गीत स्वतंत्रता की लड़ाई में लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत था। भारत में इसका स्थान जन गण मन के समान है। क्या आप इसका अर्थ जानते समझते हैं? आइए, आज हम पहले इसका अर्थ समझ लेते हैं, फिर समूह में चर्चा करेंगे। इस पृष्ठ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। पहले भाग में लिखा है वंदे मातरम और दूसरे में लिखा है भावार्थ। आइए अब हम तालिका पढ़ते हैं। वंदे मातरम वंदे मातरम। भावार्थ, हे माता, मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ। सुजलाम सुफलाम। भावार्थ, तुम जल से भरी हुई हो, फलों से परिपूर्ण हो। मलयज शीतलाम। भावार्थ, तुम्हें मलय से आती हुई पवन शीतलता प्रदान करती है। शस्य श्यामलाम मातरम। भावार्थ, तुम अन्न के खेतों से परिपूर्ण वंदनीय माता हो। वंदे मातरम। हे माँ, मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ। शुभ्र ज्योत्सना पुलकित यामिनीम। भावार्थ, जिसकी रमणीय रात्रि को चंद्रमा का प्रकाश शोभायमान करता है। फुल्ल कुसुमित द्रुमदल शोभिनीम। भावार्थ, जो खिले हुए फूलों के पेड़ों से सुसज्जित है। सुहासिनीम सुमधुर भाषणीम।
भावार्थ, सदैव हंसने वाली, मधुर भाषा बोलने वाली, सुखदाम वरदाम मातरम। भावार्थ, सुख देने वाली, वरदान देने वाली माँ। वंदे मातरम वंदे मातरम। भावार्थ, मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ।
आप यहाँ पर दी गई इंटरनेट की कड़ी पर इसे संगीत के साथ सुन भी सकते हैं। इंटरनेट की कड़ी का पता है H T T P S colon double slash know India dot India dot G O V dot in slash Hindi slash national dash identity dash elements slash national dash song dot P H P.
पृष्ठ संख्या ग्यारह, साझी समझ। आपने मातृभूमि Kavita को भी पढ़ा और वंदे मातरम को भी। अब कक्षा में चर्चा कीजिए और पता लगाइए कि इन दोनों में से कौन सी बातें एक जैसी हैं और कौन-कौन सी बातें कुछ अलग हैं। खोजबीन के लिए नीचे पाठ से संबंधित कुछ रचनाएँ दी गई हैं। इन्हें पुस्तक में दिए गए क्यूआर कोड की सहायता से पढ़ें, देखें व समझें। स्वाधीनता की सरगम, वंदना के इन स्वरों में न हाथ एक शस्त्र हो, पुष्प की अभिलाषा और ये महिमामय अपना भारत। पृष्ठ संख्या बारह। पढ़ने के लिए इस पृष्ठ पर एक परेड का चित्र है, जिस पर एक सशस्त्र सेना की टुकड़ी का चित्र है और उसके नीचे लिखी है Kavita पुष्प की अभिलाषा। चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊँ, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊँ, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊँ, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं, भाग्य पर इठलाऊं। मुझे तोड़ देना वनमाली, उस पथ में देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पथ जाएँ वीर अनेक। कवि माखनलाल चतुर्वेदी। इस पृष्ठ के निचले भाग में कुछ फूलों का चित्र है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar. वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.